दोस्तों, आज हम आपके सामने एक न्यू वीडियो लेके आए हैं और ये ट्रिक आपको इंशाल्लाह बहुत ही अच्छी लगेगी। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा और आपके नॉलेज में इजाफ़ा भी होगा। तो हम चलें पॉइंट ऑफ the two बात करते हैं। ये हमारे पास दो window ac हैं इकाई कंपनी के, ठीक है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये एक इकाई कंपनी के हैं, कूलिंग कैपेसिटी सब कुछ वगैरह एम्पेयर कितना लेता लिखा हुआ है, ठीक है। और इसमें आर चार सौ दस गैस है, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आर चार सौ दस, सही है। सेम ये भी वही है एसी। इशू क्या आ रहा है, ये था लीक हो गया इधर पिन वाल से, तो हमने शोल्डिंग करके इसको वैक्यूम पे लगा दिया। मसला ये आ रहा है हमारे पास गैस नहीं है, तो अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास window ac है इसका जो कंप्रेसर है वो ख़राब हो चुका है, बिल्कुल नया है, बस किसी टेक्नीशियन की वजह से वायर गलत लगी तो कंप्रेसर ख़राब हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो गैस है इस window ac के अंदर इंस्टॉल करेंगे। तो ये ट्रिक आपको पूरी यूट्यूब में किसी भी जगह पे वीडियो नहीं मिलेगी, तो ये बहुत सारी अच्छी वीडियो है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। इसकी जो गैस है हम आर चार सौ दस ए वो इस window ac में इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो तो दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमारा window ac है जिसका कंप्रेसर ख़राब है, इसकी जो सेक्शन का ये पाइप लगा हुआ है, हम क्या करेंगे, नीचे से ये पंच है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। तो ऊपर से हम क्या करेंगे, कटिंग करेंगे। कटिंग करके इसके ऊपर वाल लगा के, पिन वाल जो होता है वो लगा के, चार्जिंग वाल, उसको हम वेल्डिंग करके फिर बाद में इसको थोड़ी हीट दे के इसका जो पंच है वो ओपन करेंगे। हमारा वो पिन वाल जो है एक एज आ सिलेंडर के तौर पे काम करेगा, क्योंकि इसके अंदर गैस है, हमने गैस को ज़ाया नहीं करना। उसके बाद इधर हम जब चार्जिंग लाइन लगा लेंगे, गेज लगा के, इधर हमने ऑलरेडी दूसरी window ac में चार्जिंग लाइन लगा के रखी हुई है सेक्शन में, ये आप देख सकते हैं। अभी हमने इसको वैक्यूम दिया हुआ है, वो हमारा वैक्यूम लगा हुआ है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। अभी हम वैक्यूम कर रहे हैं। तो फिर क्या करेंगे कि फिर उसकी जो गैस है इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। तो बहुत ही हम क्या करेंगे, ये वायर बुरश की मदद से इसको जो जिधर हमने चार्जिंग लाइन लगानी है इसका कार्बन जो है रिमूव कर देंगे अच्छे से, ताकि हमारी जो ब्रिजिंग है, ब्रिजिंग उतार दी है, ठीक है। इधर हम ब्रिजिंग करेंगे अच्छे से। अभी हम क्या करेंगे, ट्यूब कटर की मदद से ऊपर से कटिंग करेंगे। ये देखिए अभी हम क्या करेंगे, ये ट्यूब कटर की मदद से इसको कटिंग करेंगे, सही है। तो नीचे से पंच हुआ हुआ है, तो उधर से
गैस हमारी लीक नहीं होगी।
इधर हम क्या करेंगे?
ये हमारे पास एक चार्जिंग लाइन है, इसको हम इधर रख के वेल्डिंग करेंगे, ठीक है।
ते कि नोज प्लायर की मदद से इसका जो होल है वो आगे से ओपन करते हैं।
अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कॉपर रॉड इसकी ब्रिजिंग करेंगे। तो जब भी आपने चार्जिंग लाइन को इंस्टॉल करना है तो ये पिन वाल लाज़म रिमूव करना है। अगर ये नहीं रिमूव करेंगे तो जो इसकी जो सील होती है अंदर रबड़ की वो ख़राब हो जाएगी। अभी हमने पंच को रिमूव करने से पहले, ओपन करने से पहले हमने क्या करना है, अपना जो पिन वाल है वो इंस्टॉल करना है, ठीक है, ताकि हमारी गैस जो है वो ज़ाया ना हो जाए। इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, टार्च को ओपन करेंगे। इसमें हमने टार्च को ओपन करना चाहिए, हल्की सी टार्च रखनी है। तो बिल्कुल इसको नॉर्मल हीट देनी है, बिल्कुल नॉर्मल, ज़्यादा हीट नहीं देनी ताकि हमारा पाइप ख़राब ना हो जाए। तो अभी हमने क्या करना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखें हमारा जो पाइप का पंच था वो ओपन हो चुका है। तो ये अभी हम क्या करते हैं, इसको चेक करते हैं इसमें। तो अभी हमने ये देखें, ये वाला जो window ac है ये वाला, इसका जो हमने वैक्यूम करके रखा हुआ है ये देख लें, ठीक है। तो ये हमारी चार्जिंग लाइन है, ठीक है। ये इन जो लाइन है वो हम क्या करेंगे, इसके साथ इंस्टॉल करेंगे, पहले इसकी एयर निकालेंगे, ठीक है। तो अब हम गेज को ओपन करेंगे, कंप्रेसर अभी बंद ही रखना हमने। तो ये देख सकते हैं हमारी गैस उस कंप्रेसर में जा रही है, ठीक है। ये अभी आप आपको बंद करके भी दिखाते हैं। ये स्लोली स्लोली गैस डालनी है आर चार सौ दस, ये आर ट्वेंटी की तरह नहीं डालनी, बस ओपन किया और चली गई। ये तो दोस्तों ये देखें, इसकी जो अभी गैस है इसके अंदर आधी आ चुकी है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, कंप्रेसर को स्टार्ट करेंगे। ये वाले जिसमें हमने गैस इंस्टॉल की है उसका नहीं कंप्रेसर इंस्टॉल करना, वो ऑलरेडी खरबान है, ठीक है, ख़राब है, जिसको हम अरबी में बोलते हैं खरबान। तो अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे जी, वायर को लगा के प्लग को इंस्टॉल करें। अभी आगे से स्विच से उसको ऑन करना पड़ेगा। जैसे ही कंप्रेसर स्टार्ट होगा ये वाला, तो ये इसका गैस प्रेशर जो है पीछे चला जाएगा, ये देख सकते हैं, ठीक है। अभी इसमें थर्टी पी एस जो गैस है इंस्टॉल हो चुकी है। ये स्लोली स्लोली गैस लेगा इधर से, ठीक है। ये ये मैं आपको दिखा सकता हूँ, इधर से स्लोली स्लोली गैस लेनी है इसने। तो ये अभी हमने इसका कंप्रेसर ऑन किया हुआ है, ये चल रहा है, सही है। तो ये आप देख सकते हैं हल्की हल्की आइस भी आनी शुरू हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं, सही है। तो ये तरीकाकार है आर चार सौ दस आर सौ चार में दस में इंस्टॉल करने का तरीका। एक window ac से दूसरे window ac में गैस इंस्टॉल कैसे करते हैं, ये हमने आपको ट्रिक बता दी है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना।
तो इसकी आइस जो है मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी, आप देख सकते हैं आइस जो है मेल्ट हो रही है, ठीक है, मॉइस्चराइज़र आ चुका है।
तो ये तरीकाकार था गैस इंस्टॉल करने का ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़, निगहबान। तो मैं एक बात बता दूं, आर चार दस सौ दस का प्रेशर जो होता है वो एक सौ पंद्रह और एक सौ बीस के करीब करीब इसका प्रेशर हमने रखना है, सही है। ज़्यादा ओवर गैस नहीं करनी।